लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें नूरे हक्षम में इलाही को बुझा सकता है कौर जिसका हामी हो खुदा उसको मिटा सकता है कौर अच्छ आपकी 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 दोने जिसका है को आपकी अब्दों कर दियाना सारा काम तमाम अब यह आकाउंट फिर से कौन जोड़ेगा तेरा बात जोड़ेगा क्या साब साब मेरी गलती नहीं है इधर देखिए साब यह देखिए जब से यूनियन के लीडर बन गया है तब से कैसे रास्ते में पैर फला के सोय हुए है साब वह भी वड़ा साला है साब आपको मनिजा साब विला रहा है मेरा भारत महान है चिलाने की किया दृदवद है मैंजर बुला रहा है ना कियम्तुत नहीं बुला रहा है जा मैं आता हूंँ जा मुझे बुला अपना यह सब क्या है क्या है मतलग यह गुडविल कंपनी को इतना जादा पैसा ओड्राफ्ट करके क्यों दिया गया है वह देना पड़ता है वह बैंक का गुडविल बना रहे हैं अपनी आप मुझसे पूशे बगायर कोई काम नी करेंगे अभी अभी उनको फोन कर दीजिए और कह मैंने उसको तीन मेने का भोला हूए यह आपका अपना पैसा नहीं है बैंक का है पूबलिक का है आपका कोई हभ नहीं है ए मेरा आप क्या होता है मुझे मत समझायाईए मैंक्वर्ण को प्खरतवी नहीं हूँ कि मनदापจीio क्या आप काम पे शराब पी के आए हैं। मेरे को डॉक्टर ने बूला था। किमिनलाल जी अगर दोबारा आप शराब पी कर आए तो आपकी शिकायद मैं हायर अथार्टी से कर दूपा। बद्वी प्रशाद जी सेफ की चावी ले ले लिजी इंसे। जब तक ये शराब पी कर काम पर आना बन न कर दें। तब तक चावी आपकी पास रहेगी। आपके आउट। जबत. एएएएएएएए एक पेगालणा इस चावी के लिए परिशान हो न तुम लेकिन मैं उस ताले के लिए परिशान हूँ जो हम दोनों की किस्मत पर लगने वाला है जिस दिन वर्मा को इस बात का पता चल जाएगा कि बैंक का तीन लाख रुपया तुम इस गिलास में उंडेल कर पी चुके हो और मैं ताश की गड्डियों में बैंक कि कितनी गड्डिया हार चुका हूँ उस दिन हमारी किसे जेता उंक कि तरह भाशन मत दे कोई रास्ता हो तो बता हूँ अरे रास्ता क्या बता हूँ मुझे तो जेल की कोठ़ी किसी बार गुट दिखाई नहीं दे रहा है जॉन बनेगा डॉन वो बन जान है यार काई कुबोर कर रहा हड़ क्योंकि तुम्हारी पतंग की डोर अब कटने वाली है लेकिन माय तुम्हे बचा सकता हूँ हड़ुड इस महरबानी की वजे जॉन सहाप इस हाथ दे उस हाथ ले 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 कस अनाप अर्य कुजग अरे रहा हुड इधर से गुजर रहे थे सोचा भावी जी से मिलते चलें कौन है जी भावी जी, मैं हूँ आपका छोटा देवर मेरा भारत महान हाहा अरे कुछुना, भावी जी बैठी रही है अरे अरे ये क्या कर रहे हैं सुवे से कह रहा था कि जब तक मैनेजर साफ मुझे माफ नहीं करेंगे तब तक मैं भावी जी के पैर नहीं छोड़ूँगा फर्गिस नहीं छोड़ूँगा अजी इन्हें माफ कर भी दीजे न अगर तुम कसम खाते हो के तुम दुबारा शराब पीकर बैंक में नहीं आओगे तो मैं तुम्हे माफ किये देता हूँ मैं भावी जी के चलनो की सोगन खाकर कहता हूँ मैं शराब को कभी हात नहीं लगाँगा अब तो उट जाए भाई साफ अब ने माफ कर दिया है इधर आजा और यह ले चावी यह जिम्मेदारी वाले काम से मुझे बहुत डर लगता है अच्छा भावी जी अच्छा मैनेजर साफ हम चलते है अरी ऐसे कैसे जाएंगे भाई साफ खाना खाके जाएगे अब इस वक कहां खाना खाएंगे भावी जी एक कब शराब मिल जाए तो परे कुछ नहीं आएगा अब क्यों तकलिप कर रहे हैं आप तो बैठे बैठे बोर जाती होंगी कल से मैं आपकी सेवा के लिए अपनी पत्नी को भेज दिया करूंगा आप लोग अपनी चाय में शक्कर कितनी लगी हम दोनों को डायबिटी सर्च बगर शक्कर की ही चलेगी हाँ चलेगी भावी जी कितना प्यारा चुला है मुन्ने के लिए मुन्ने राजा बजेगा पाजा भावी जी मेरा तो दिल करता है कि मैं खुद जूले में लेड जाओं और जूलू बद्री तुम कभी जूला है जूला जूला हूं जूला हूं लेकिन अब हम दोनों साथ में जूलेंगे चीर जून भाई आपने चावियां मंगाई हमने लाकर दे दी अब आगे बताईए क्या करना है अब जो कुछ भी करना है मुझे करना है आपने सारे पुराने पाप धुल गए क्या नोट चापकर लाए थे 25 लाग के जाली नोट बैंक के बारगर किसी को शक भी नहीं हुआ सोचता हूं इन जाली नोटों से जनता के वोट खरिद कर पॉलिटिक्स में क्यों नकूद पड़ू मुझे भी साथ लेकर कूद पड़ना साथ में बले ही नकूद हूं लेकिन दूबूंगा ज़रूर साथ लेकर आएं चलो लो ही आगे अरे खान तुम कब आए पांच बजे से बैठा आपका इंतिजार कर रहा हूं क्यों कोई खास बात है क्या वर्मा तुमारे बैंक से जाली नोट मार्केट में जा रहा है क्या जाली नोट और मेरे बैंक से? एक आदमी F.I.R. लिखवाने आया था मेरा फर्सो ये कहता था कि F.I.R. लिखता और सीधा तुमारे हातों में हत्कड़ी डालता लेकिन तुम्हारी इमानदारी और हमारी दोस्ती विश में आ गई मतलब? फॉरन पता करो के बैंक से जाली नोट कौन चलाता है वर्ना वर्ना क्या करेंगे आप? मेरे पती को हटकरी पहनाएंगे? सीधा खान अपनी ड्यूटी कर रहा है तुम फिकर मत करो दोस्त मैं एक हट में पता लगा ही लूँगा हमारे बैंक में गदार कोने ठीक है वर्ना में चलता हूँ बाभी तकलीफिली आम आपी चाता हूँ थान थान थान्क्यवेरी मॉच्च पहुआ पहुआ कर दो तुमारी मॉच्छ आपनो जोगो! जोगो! सबस्तु लोगो! जोगो! जोगो! मैं रहाँ जोगो! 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 मुपाला को गर्मादी कहा गर? कहा गर्मादी यह असली असली नकली क्या कर भाए जल्ती कर आहाँ यह असली यह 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 ले जल्ती नकली हा यह परबस, आदे आप दोनों का पेट अब सिर्फ खेल की रोटियों से बढ़ेगा और उसका इंजदाम भी में अभी किये देता हूँ हलो सिस्टर लगता है इनको जुगाँ अच्छे है सिस्टर जल्दी डॉक्टर को बला के ले क्या हूँ सिस्टर जुगाँ किया लाइ! अरे भाई, आत्मा हत्या करने की को वज़े चो होगी ये आत्मा हत्या नहीं, हत्या है हत्या उन लोगों ने मेरे पती को महोड़ा रहा तमाम गवाहों के बयान से ये आदालत इस नतीजे पर पहुंची है कि चिमनलाल और बद्री परसाद जिन पर इल्जाम लगाया गया था कि उन्होंने बैंक मैनेजर राम किशन वर्मा का कट्ल किया है, बेगुना है क्योंकि मक्तूल राम किशन वर्मा की हत्या नहीं की गई, बलकि उसने आत्म हत्या की है इसलिए ये आदालत चिमनलाल और बद्री परसाद को बाइजद बरी करती है कि हुई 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 comment अजय है। हुआ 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 है किशिन तू दर्शन नहीं करेगा? चान्ती हुआ तू यही कहेगा कि भगवान के दर्शन उसी दिन करूँगा जिस दिन मेरा भाई राम वापस आजाएगा छुआ हुआ है माता का पिदा तो में बाता है, बंदू सागा तो में बाता है हाँ बंजी उस हट्तेर का कुछ पता चला? जिसने किशन की बच्चे से उसके मा चिल ली है? अभी तो नहीं, बंडिट जी, लेकिन मुझे यकीन है कि मेरा किशन उन्हे एक न एक दिन ज़रूर ठोन लेगा अगर राम को पड़ा लिखाकर इस्पेक्टर बनाती तो अच्छा होता कहा रहता है वो, आजकल दिखाई नहीं देता राम के बारे में राम ही जाने लगता है भगवान राम की तरह मेरे राम को भी पनवास हो क्या हमारे बेटे का नाम राम होगा बिलकुल नहीं, किशन होगा राम अरे भाग्यवान, मत रखो उसका नाम राम क्यों? वो इसलिए कि अगर उस पेचारे की किसमत भगवान राम जैसे निकली तो चौदा साल उसे जंगल में बटकना पड़ेगा ची, कैसी अशूब बाते मुंसे निकालते हो सेम, चला जाओ यह है कालिया बस्ती, जुर्म की लंका यहां इनसान कम और हैवान जादा बस्ते है दुनिया का ऐसा कौन सा काला धंदा है जो यहां नहीं होता यह सब काले धंदे करने वाला सिर्फ एक ही शखस है जिसका नाम है कालिया पठान उसकी गरिफतारी का वरंट तीन महीने से मेरे टेबल पर पड़ा हुआ है लेकिन आज तक कोई ऑफिसर मेरे पास ये कहने नहीं आया कि सर ये वरंट पुझे दे दीजे मैं तालिया पठान को गरिफतार करता हूँ क्या हिंदुस्तान की माओं ने बाहदुर बेटों को चंद देना पंद कर दिया जो कालिया नाम की आँद ही कि अब मुँ में लगाम डाल सके बड़ जाओ जब बड़े बात कर रहे हैं तो बच्चे फीच में नी बोलते है मिस्टर शर्मा आप कुछ कह रहे थे नहीं सर वो मैं इस नए आफिसर को ज़रा समझा रहा था मिस्टर शर्मा अगर इनने कुछ समझाना है तो समझाने के लिए मैं हूँ मेरी आखों के सामने ऐसे कई आफिसर्स हैं जो इस आरेस्ट वारंट को अपने हाथ में लेना चाहते हैं सर अब यह गलती कोई नहीं करेगा इस नहीं करेख पांच दिन के बाद मिस्टर खान की लाश भाई खला के गटर में मिली थी आपका मतलब यह है कि इस पेक्टर जुबैर खान की मौत के डर से हम राम के बजाए रावन के आगे सर जुकाना चुरू कर दें नो मिस्टर शर्मा नो जिस दिन कालिया जैसे मुझरिमों का खौप हम पुलिस वालों के दिलों पर हुकूमत करने लगेगा उस दिन सिर्फ हमारी और आपकी ही नहीं इस वर्दी की भी मौत हो जाएगी जो हम सबने पहन रखी है यादव ये कमिशन साहब हमको इंसान कम कुर्बानी का बगरा ज्यादा समझते हैं नेताओं की तरह भाशन दे रहे थी अरे हमारी माने हमको क्या इसलिए पैदा किया है कि हम जाकर अपनी गर्दन कालिया पठान के सामने रख दे और कह दे लो भई ही ये रही हमारी गर्दन जैसे चाहाओ उड़ा दो हैं अरे हां कल मिस्सिस खान मिली थी कह रही थी अभी तक पेंशन शुरू नहीं हुई तीन महीने और लग जाएंगे बहुत परिशान थी बचारी बताईए ये हाल है इस मुल्क का एक आदमी ने अपनी जान दे दी और तीन सौ रुपे पेंशन देने के लिए तीन महीने लग जाएंगे वो नेने इंस्पेक्टर साब आये न क्या नाम है उनका? कौन? जैकिशन जी? हाँ हाँ जैकिशन जी ये नेने लॉणनों को हो क्या गया है सीनियर्स को कुछ समझते ही नहीं वो कमेशने साहब हमसे पूछ रहे था तो ये जैकिशन साहब सीना तान के खड़े हो गए जैसे राना प्रताब मैंने हाथ पकल के बिठा दिया मैंने का बेटा जब बले बोल रहे हो तो बच्चे बीच में नहीं बोला करते है जब बच्चे का पैर बाप के जूते में जाने लगे तो उसे बच्चा नहीं समझना चाहिए बेटा कितना भी बड़ा हो जाए बाप नहीं पंजाता मैं तुम्हारा सीनियर हूँ और सीनियर ही रहूँगा अगर आप एक ही क्लास में दस साल फेल होते रहे तो आप सीनियर नहीं बेलियर का लाएंगे जैकिशन साहब ऐसी जुमले इंस्पेक्टर खान भी बोला करते थे मगर क्या हुआ मेरी मानों तो ये कालिया वगयरा को पकड़ने का इरादा छोड़ दो और माल कमाव माल आपकी तरह मैंने ये वर्दी माल कमाने के लिए नहीं पहनी लगता है कमिशन साहब की कुरवाहनी के बगरे तुम ही हो कालिया पठान को पकड़ना इतना आसान नहीं है मिस्टर जेम्स बॉन मतलब जैकिशन मैं कुतों के गले में पठा डालना अच्छी तरह से जानता हूं और अगर मेरी लाश तुम्हें मिस्टर खान की तरह किसी गटर में मिले तो मेरी लाश को मेरी मां तक पहुंचा देना वो पूना में रहती है उनका पता ये है गीदल की जब मौत आती है तो वो शहर की तरफ जाता है ये कालिया पठान की तरफ गया नाम पता तेरा पूछी लिया मैंने तुझे को ढूण लिया नाम पता तेरा पूछी लिया मैंने तुझे को ढूण लिया मैं ही रो हूँ तु है विलन तु है विलन तु है विलन है आज तेरा मेरा मिलन मैं ही रो हूँ तु है विलन तु है विलन तु है विलन है आज तेरा मेरा मिलन है विलन तु है विलन ये ही रो है तु है विलन है आज तेरा मेरा मिलन है आज तेरा मेरा मिलन है आज तेरा मेरा मिलन है विलन तु है विलन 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 तूगी तड़ है शेर नहीं शेर है तो मुखेर नहीं क्या लड़ना एक भुष दिल से जो है बाहर आबल दे मैं लेके आया ये बैंग बाजा बाहर आजा ओ दूल राजा मुख्त में रोटी दान मिलेगी शेल तेरी सस्राल बनेगे मुख्त में रोटी दान मिलेगी जेल तरी सस्राल बनेगी ये हसकड़ी तेरी तुलहन तेरी तुलहन तेरी तुलहन है आज तेरा मेरा मिलन मैं ही रो हूँ हूँ है विलन है आज तेरा मेरा मिलन सुच रहा है क्या तू साले कर दे खुद को मेरे हावाले कर दे खुझ को मेरे हवाले सोच रहा है क्या तू साले कर दे खुझ को मेरे हाले वक्त है भादी सब कम तेरा देखने या मैंने दम तेरा मैं हग इन्साफ कराई हूँ तू चार मैं एक तिपाही हूँ तेरे जैसे बढ़ माशों से बेकार की दिन जानाशों से तेरे जैसे बढ़ माशों से बेकार की दिन जानाशों से परना है मुझ को फाक वतन है आज तेरा मेरा मिलन है आज तेरा मेरा मिलन ये चैलेंज देने आया हूँ मैं तुझ को लेने आया हूँ मैं तुझ को लेकर जाओंगा एक दो तीर चार आज पड़ेगी तुझको मार पाट छे साथ आज मारो मुझे तोड़ो लाज नो दस ग्यारा बारा आज मरेगा ये बेच्यारा तेरा चोधा बंद्रा सोला आया दुश्मार भेगो गोला ये ही रो है तु है विलन तु है विलन है आज तेरा मेरा मिलन है आज तेरा मेरा मिलन nand कर pieces एंगजाता था एंगजाताquently कर मेले कर दो ढएğin worn a है ढद सो समयाओ कि कर कि रढ़ है है Wlimे लो praw Mol Bol संग है शिसर भो खिसक कि अ हम भी उम भी दान एंग, टूख है पॉलिस वाले जब भी किसी मुझरिम को पकड़के लाते हैं, तो फॉरण फोन आ जाता है, कि जिस मुझरिम को पकड़के लाए हो, उसे छोड़तों, उसे, वो किसी M. A. साफ का साला होता है, या MP साफ की बहन का बेटा होता है.. इसलिए शरीफ इनसान जब अपना जाय आज़ाइस बापों का पता नहीं बता देता तुम फोन को हाथ मत लगाँ, वह समझे हो साफ कबूल, मुझे सारे गुना कबूल है यादो, कालिय बड़न का बायन लिख लो राम राम हरे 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 कुछल हरे लाम ये पुली स्टेशन पुजारी जी, किसी मंदिर में जाएए पुली स्टेशन भी तो इनसाफ का मंदिरी है आजादी से पहले हम लोगों ने गांदी जी के साथ मिलकर राम राज का सपना देखा था तुम लोगों ने हमारी दी हुई वर्दी पहन कर रावन राज चला रखा है क्या मतलब है आपका? मतलब साफ है कालिया पठान को छोड़ दो कालिया पठान ने अपना जुर्म कबूल कर लिया तो अदालत में बदल देगा तो अदालत से छुड़वा लीजिएगा अच्छा तुम शायद मुझे जानते नहीं हो मेरा नाम एमेले बद्री प्रसाद है पिछली गवर्मेंट का तकता मैंने आके लिए पल्टा था सरकार से पगार ले और आराम से जिंदगी गुजार कालिया पठान के लपड़े में पड़ेगा तो बेमाउत मारा जाएगा तो अधर गई है कहीं तुमारी धोती ना उतर जाए ना केडार अफ्या जै किशन मैं हरी किशन का भगत हो ऐसी घंटी बजाओंगा ना कि आगे से और पीछे से पू तक नहीं निकलेगी जाओ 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 जाकर घंटी बजाओ कहीं बाप का लाद समझते हैं लोगों जै किशन तुम्हारी मा को किड्नेप कर लिया गया है कह रहे हैं कालिया पठान को अगर एक घंटे के अंदर नहीं छोड़ा तो तुम्हारी मा को जान से मार देगे फोन अलब हमारे आदमे को छोड़ दो नहीं तो हम तुम्हारी मा को मर डालेगे मार दीजिये मेरी मा को लेकिन मैं किसी भी सूरत पर काल्या पठान को नहीं छोड़ूंगा ये क्या किया तुम ने धर्थी मा के लिए मैं अपनी मा की कुर्बानी देने के लिए तयार हूँ लेकिन आप तो ऐसे मरे जा रहे हैं जैसे कि वो मेरी नहीं आपकी मा है वाइद वो मेरी मा नहीं है उन लोग ने किसी घलत और को किड्नैप किया है मेरी मा तो सुभा ही पुना से पहुची है लेकिन उन लोगों को कैसे पता चल गया कि मेरी मा पुना में रही है बड़ी सीधी जिवादा साब, जिस तरह आपने अपनी मा का अड्रेस मुझे दिया था, हो सकता है किसी और को भी दिया हो? या फिर ये भी हो सकता है कि आपके खिसे से गिरकर वो अड्रेस सीदा उन लोगों के पास पहुँच गया हो, जब आपने खिसे में देखना कहिछे तो नहीं? बिल्कुल नहीं, कैसी बात कर रहे हैं आप? ये देखी, आपकी मा का अड्रेस मेरी जेब में अभी तक मौझूद है तो ये अड्रेस वहां तक कैसे पहुच गया? कालिया पठान आज और अभी बताएगा गाम संग कालिया पठान को बिटाइरो में ले चलो सबका हलबा कर दूगा अब तू मुझे मेरी मन्जिल तक पहुंचाएगा चल चल हट हट हुआ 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 आज नाना जी कहा करते थे कि समय पढ़ने पर तो घदे गदे को भी अपना बाप कहना चाहिए आज हम तुम्हें अपना बात कहेंगे परम्पुजय पिताजी कालिया पठान को सही वक्त पर गोली मरवा के आपने जो अपनी अकल का परीचर दिया है वो काबिले तारीफ है हम आपके पर चुएंगे नहीं नहीं सर क्या कर रहें आप तू तो ऐसे पिछे हट रहा है जैसे मेरी पिट पे बंबंदा हो नहीं सर ऐसी बात नहीं है अच्छा नहीं लगता पैर चुना नहीं चुना लेकिन थपड तो मार सकता हूं न जी थपड अब पूछ थपड क्यों मारा पूछ क्यों मारा क्यों क्यों मारे सर इसलिए कि तुन्हें पहले ही कालिया पठान को फोन करके क्यों नहीं बताया कि वो हराम इंस्पेक्टर उसको एरेस करने जा रहा था सर उसने इतनी होश्यारी से चाल चली मेरा भारत महान करता है दुश्मनों के गुडगान अब इस सरकारी डलाल हर महीने इस मंदिर से किस बात का प्रसाद लेकर जाता है जी वह अपर वर्दी तुझे जरूर सरकार ने दी होगी लेकिन उसके नीचे जो इंपोर्टन्ट क्या वो इंपोर्टन्ट इंपोर्टेड है इंपोर्टेड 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 विदेशी चड्डी जो मेरे पैसों की है इसलिए सरकारी काम कम कर और मेरा काम ज्यादा पुछ क्यों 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 सर्कार अगर तेरी वर्दी छेन भी लेगी तो भी मेरी चड़ी तुझे नंगानी होने देगी और अगर मिस्टिक से मैंने तेरी चड़ी उतार ली तो सड़कों पे छुपाता हुआ फिरे इस बुडिया का क्या करे अबे करना क्या है छोड़ देना ये भारत माता थोड़ी है जिसके लिए पुरा हिंदुस्तान मेरे कदमों में किरेगा जा बुडिया जा एश कर जा के भजन कर जा देखो शर्मा जी I don't like your work of style style of working sir you teach me me sorry sir sorry देखे शर्मा इससे पहले कि मेरे भेजे का प्लास्टर तूटकर तेरे सर पे गिरे थारण जाकर पता करो कि इंस्पेक्टर का कमजोरी क्या है enemy weakness or strongness okay okay go now go go okay मेरा भारत महार ha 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 चलो बड़ा चलो बड़ा मुझा कमा साम को बढ़ आए साम को ले जाओ साम कमा कहीं कैसे आना हुआ यह होगी यहां से गुजर रहा था सोचा तुमसे मिलता चलो तचार किया क्या पी होगे चाय कॉफी थंडा ने फिलाल तो एक गलास थंडा पानी मा शर्मा जी आए एक गलास थंडा पानी भेजना लाई बेटा जय किशन कुछ पता चला यह कालिया किन लोगों के लिए काम करता था अभी तो नहीं लेकिन बहुत जल्द पता चल जाएगा क्या बात है शर्मा जी यह हाथ क्यों काप रहे है है नहीं हाथ तो नहीं काप है गलास हाथ से चूट गया लगता है आपने मां को पहले कहीं देखा है जी नहीं, मैं तो इनको पहली बार देख रहा हूँ अच्छा, पहली बार देखा है तो फिर इतना पसीना क्यों? पसीना? का है पसीना? यह लेजे, पसीना पहुंच लेजे नहीं, नहीं, मैं चलता हूँ एक बात सुनते जाईए जिसाद मीने मेरी माँ को किड्नैप किया था मेरी माने उसकी शकल तो नहीं देखी लेकिन आवाज ज़रू पचान लिए जिस दिन वो पकड़ा गया बागी भी बच नहीं पाएंगे क्या बात है शर्मा जी? ये बदरी सुबह सुबह बॉखला आए हुआ, क्यों नजर आ रहा है? बात ये सर कि इंस्पेक्टर जैकेशन को शक हो गया है कि उसकी माँ को किड्नैप कराने में मेरा हाथ है तो अपने हाथ काट दो नहीं समझे? बुजूर्ग कहा गया है कि जब अपनी गर्दन फंदे में जूलती हुई नजर आए तो किसी दूसरे की गर्दन फंदे में डाल दो या वो फंदा काट दो इस में से कौन सा काम तुमारे लिए एजी है? मेरा मतलब आसान है ये फंदा काटना तो बहुत मुश्किल है तो फिर किसी दूसरे की गर्दन फंदे में डाल दो मैं समझा नहीं आरे भाईया वो जो समझना है जल्दी समझ लो वरना बॉस को ख़बर पड़के तुमारे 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 तुम चिमान और मेरी पतलुन तो कही बार गिली हो चुकी है चुपकर यार एलो रुपिये और काम हो जाना चाहिए अगर कुछ गर्बर की तो तेरे बाल बच्चों की ख़ईरत महीं संजे नबस्ते का अंदर गुसी जा रही है यह पुलिस टेशन है तो मैं कहां कह रही हूँ कि यह भैसो का तबेला है कहा है तेरा साब अरे क्या बात है मुझे बता छोटे मोटे केस तो मैं समाल लेता हूँ अगर तुम्हारी इज़त पर किसी ने हाथ डाला है तो मुझे उसका नाम पता बताओ अरे मैं उसकी इज़त पर हाथ डाल कर तुम्हारी इज़त वापस ले आऊँगा एए तुझे हवलदार किसे बनाय रहे मेरी मा ने हम समझ गई क्या समझ गई यही कि तेरी मा ने तुझे हवलदार किस लिए बनाया किस लिए ताकि तुप पुलीस में भर्ती होकर सर्कारी खर्च पर ये पता कर सके कि तेरा बाप कौन है है क्या वक्ती है अंदर कर दूँगा हाथ लगा के तो देख साले ऐसा कारंट मारूँगी कि तुप वापस अपनी मा के पेट में घुस जाएगा है लड़की क्यों चला रही है मैं ही नहीं सारा हिंदुस्तान चिला रहा है कि गुंडाराज खतम कर दो बगर तुमको क्या इधर उदर घूमे आठ घंडे की ड्यूटी में साथ घंडे सोए पगार लिये और चल दिये घर कोई मरता है तो मरे किसी की इज़र लुटती है तो लुटे मैं पूछती हूँ कि सरकार तुमें किस बात के लिए तंखा देती है सरकार मुझे तंखा देती है गुंडागर्दी खतम करने के लिए और भोले भाले इंसानों पर हो रहे जुल्म को मिटाने के लिए क्या ये बच्चे तुम्हे भोले भाली नहीं लगते ये और चोरिया डाकू लगती है बिलकुल नहीं अरे तो फिर इनकी जान की इफाद़ कौन करेगा कौन है ये लो पूरी रामायन खदम हो गई और ये आप पूछ रहे कि रामचंदर जी कौन थे कौन थे तेरे बाप राधा राधा कम्री को पान ते बापू बापू राधा के बापू हमारा पेंदरने के लिए आपने ये क्या कर लिया बापू हमें भूख लगेगी तो हम पानी पिकर सो जाएंगे साहब मेरा पती निर्दोश है हमारे पेट भरने के लिए इन्होंने दूसरे का पाप अपने सर ले लिया है कौन है वो आदमी जिसने तुम्हें मजबूर किया ये शुन्तर साहब अगर मेरे जबान खोली तो वो मेरे बीवी बच्चों को माँ ढालेगा बाप का राज है क्या साहब मैं बताती हूँ वो साला मुत्तु जात का कसाई है जानवरों को तो काटता ही था अब आदमीयों को भी काटने लगा है का रहता हूँ बाच्चा मंडी में मुत्तु कसे गाने था हां मुत्तु कसाई कौन है मुत्तु कसे गाने था हां चलभाज मट्टो कर साहिगा देता है मतोना, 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 मोटोना, वो पुलिस वह दूड़ रहा तुमको खाने दे उसे हाँ क्या चाहिए तरको आदा किलो, आदा किलो दे इसको कौना भै? मतो कर साहि का है मतो कर साहि मतो कर साहि उपर है उपर सब बक्रे वही कारता है तेरे को भी करता है तो जा जाना सबस्टाइ सबस्टा कर दो, पुर जए हुआए उन्हीं करें झाया जिया हुआ है। लगा पाइजिए भी पाइजी। है खौकित, हो तो कि पहलецती है नहती है, एक पर खो झाह सबुकित नहत्ते हैं अरियां...... हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ है अरे वास्टाम मज़ा आ गया, क्या हंगामा कर दिया तुम्ने, पूरे शेहर में पब्लिक से तुम्हारा नाम ले रही है, इंस्पेक्टर है या तुफान, हवा की छोकी की तरह आया, मुटू की हंडिया फोड़ी और आंधी की तरह चला गया क्यों बे, अभी मुंडी जुका के क्यों बैठा है, अब दिखा दादा गिरी, दोई फट्के में हवा पथली हो गई अरे साप, तुम्हारे जैसे करक अफसर दो चार और पेदा हो जाएं, तो पूरी बंबई का कल्यान हो जाएं तो फिर कल्यान का क्या होगा? क्यों, तेरा बाप कल्यान में रहता है क्या? चलो, जाएं से अरे साप, मतलब की बाद तो अभी तक हलक में अट्की हुई है तो जल्दी बखो अरे साप, ठेलो अरे साप, दिल की बाद जबान पर लाते-लाते, लड़किया जवानी से बुढ़ापे में पहुंच जाती है और तुम चाहते हो, मैं अपनी दिल की बाद धर से बाहर निकाल दू जैसे कि इधर से अधनी डाली और उदर से आज़ी का बजन बाहर निकला ताइम लगता है, शर्माती है ना आपको भी शर्माती है ये घागरा चोली वाली लड़किया आपकी पतलून वाली लड़कियों से ज्यादा शर्मीली होती है कहो तु शर्मा के दिखाओ शर्माओ ना तुझसे तो मेरी मा न शर्माए मैं क्यो शर्माओ चलो, जाओ भी यहां से दिल की बात कहे बगएर बिजलिया से हिलने वाली नहीं दनपाथ जी, इनकी जो रपोर्टे लिख लो प्लीज ये दिल का मामला है साहब इसकी रपोर्ट साही से नहीं खून से लिखी जाती है और वो भी कागस पे नहीं दिल की किताब दे ठीज़ ये क्या है साहब के दो बच्चे है अरे एक बार शादी कर ले तेरा साप पूरे दर्जन पैदा करके घर में पुली स्टेशन खोल दोगी चले वो तो गया तेरा, चले यहां से निकल नहीं जाओंगी, बोलो क्या कर लोगे अब ये अगर सच मुच की मर्द हो तो अब ये हाथ कभी नहीं छोड़ना साहब क्यों, करण लगा क्या साहब, ये बिजली करण वाली का हाथ है चटका मारे तो दूर फेख देती है और चिपक जाए तो कोई छुड़ा नहीं सकता क्या समझे क्या समझे बैक मारती है फरंट मारती है देखो ये लड़की करंट मारती है बैक मारती है फरंट मारती है देखो ये लड़की करंट मारती है बैक मारती है फरंट मारती है देखो ये लड़की करंट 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 मारती है ये काली नागन का है नमोना लड़की समझ के इसको न जोना ये काली नागन का है नमोना देखो ये लड़की करंट मारती है करंट मारती है परंट मारती है देखो ये लड़की करंट मारती है देखो ये लड़की करंट मारती है मुखडे पे लड़के नैनों के पिंजरे मुखडे पे लड़के नैनों के पिंजरे ये दिल के पंची के परकतर के पिंजरे में करके बंद मारती है देखो ये लड़की करंट मारती है देखो ये लड़की करंट मारती है पॉलिस इसको पकरती नहीं है ये खुद कभी हून करती नहीं है पॉलिस इसको पकरती नहीं है ये खुद कभी खुण करती नहीं है ये करके अक्सीडेंट मारती है देखो ये लड़की करंट मारती है पैक मारती है परंट मारती है देखो ये लड़की करंट मारती है मुझा कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो बचना इसनु बचना इसकी नजर के चादो से बचना इसके इधर के खुशवो से बचना नाँ जाने कौन सा यह सेंट मारती है देखो ये लड़की करंट मारती है अगर बारत वापस लड़ गई तुम्हे किसी को मुँ दिखाने के काबिल नहीं रहूंगा सर् चाहिए देखो बैठो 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 हमद मालार बैठो राम सिंग जी तुम्हाली भेंगिशादी के लिए कितने पैसे चाहिए सर् करीबन बीस हजार रुपयों की ज़रुवत है इसे बैंक में ले जा और आपनी भेंगिशादी की तरियारी करो बैठ जी बिल बन गया पैसे दे दिये तो गहने पैक करने में इतना टाइम क्यों लग रहा है मैं अभी पता करती हूँ सुनिये आपको सेटी बला रहे हैं मुझे क्या बाते सेट जी सोच रहा हूँ जब पुलिस वाले जुर्म करना शुरूर कर देंगे तो इस देश का क्या होगा क्या मतलब अवलदार साहब ये जाली नोट किसी और दुकान पर जाकर चलाएए जाली नोट लेकिन ये रुपए तु मैं अभी अभी बैंक से लेकर आया हूँ तो फिर बैंक में ही जाकर पता कर लिजे ठीक ए तुम्लोग यही रुको मैं अभी आता हूँ पर कहा ज़रे बीया ये जाली नोट उनके मूँपे मरने क्या है ये जाली नोट जो तुम्हारे कैशेर ने मुझे दिये है तुम्हारा दिमाग तो खरब नहीं हो गया है कभी सुना है के बैंच से जाली नोट मिलते हैं कभी नहीं सुना था लेकिन आज सुन भी लिया और देख भी लिया तुम जाते हो या मैं पुलिस को बलाओं पुलिस को बुलाने के कोई ज़रूरत नहीं है पुलिस वाला तुम्हारे सामने ख़ड़ा है हवल्दार राम सिंग हवल्दा साहब ये सरकारी बैंक है शराब काटगा या अफीम चरस की दुकान नहीं जहां से आपको चाय पानी के लिए कुछ मिल जाए सिर्फ चाय पानी ही नहीं मैं आपको डाल रोटी भी खिलाओंगा और वो भी साथ बाई बारा की खुली में अगर तुम पुलिस वाले ह तो मैं भी काइद कानूं से अची तरह वाकिफ हो मुझे अरेस्ट करने के लिए तुम आपस वारंट है जाए पहले अरेस्ट वारंट लेकर आईए जाता हूं अरेस्ट वारंट के साथ साथ मैं तुम्हारे बाप को भी लेकर आऊंगा मैं सोच रहा हूं कि बॉस को बोलके ओ बजगए घंटी हरे कृष्णा हरे राम मेरा भारत महान मैं कमल बोल रहा हूं किचर से बोल रहा है किचर से नहीं दलदत से बोल रहा हूं क्यों वाँ भी बैंक खुल के रखी है क्या बैंक खुली नहीं है, जो खुली है ना, वो भी बंद होने वाली है दामाज जी, मैंने बड़ो बड़ो की बंद कर दी है मेरी कौन बंद करेगा? तुम सिर्व वन लाइन स्टोरी बताओ जोन? जोन बने का दौन जोन बने कि अचे प्लाइन स्टोरी बंद बंद करें जोन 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 सबड़ी जोन करेंज जोन जोन झाल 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 झालिए और भूमों चेरे उसे ते औरहा है क्थापजर खुरीltरर ए एटक भूँ मालक प्टूए को 희द है जाल नहीं है, उनकी जाल नहीं गई है याद में हत्या नहीं हत्या है, हत्या उन लोगों ने मेरे पती को बहुँ आरा क्या दामाद जी, जी, क्या बोल रहा था अवाल्दर आपको, पुलिस को बुलानी की जुरूत नहीं है, पुलिस वाला तुमारे सामने खडा है आवालदर राम सिंगा जोन साफ ने की जटके में हलाल कर दिया था जोन साफ वाल कर दिया अपका जवाब नहीं जान साब चेर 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 अगर तो वो इसे गुली मारतेगा यह जापको थैंक यू बोल और गुश जान अरे राम थैंक यू जान दीडी का फोन आया था इससे पहले की बात बिगड़ जाए बैंक से सारे जाले नोट हटा दो दामत जी जी कल सुबह तक नोट बदल दीजिएगा हाँ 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 कर दोडने। इस्पेक्टर हवालतार राम सिंग के किन लोगों का हत है कौन राम सिंग मैं किसी राम सिंग को नहीं जाता पच्छी साल पहले इसी तरह बैंक में जाली नोटों का धंदा करने वाले एक कैशियर और अकाउंटन्ट है मेरे बाप का कतल करके राम सिंग की लाश की तरह रेलवे के पटली पर डाल दिया था उनकी जान बचाने के चक्कर में तू अपनी जान खाओ पर देरा करी एक मिरे मिरे मेरी ने किता है उनक साओ का पटली देटाधा हरागा मेरे आप उनका आए किसको तब उठोला जब हमारा बाप आएगा बोस ये हाईदराबादी फटका क्यों इसलिए के दीन दयाल बेकारी को राजा की कुर्ची पर बिठाना भी जानता है और किराना भी समझें लेकिन मेरा कुसूर क्या है कुसूर नंबर वन तुम आख बन करके सोचे को क्या जोक प्राख आदमी आख बन करके नहीं सोगा तो कैसे सोगगा इस दंडे में आदमी सोता भी है तो आखें खोल कर वरना पुलीस वाले आखों की निन कब चुरा लेंगे पता भी नहीं छलेगा चिमनलाल परे ऐसे कैसे चूरा लेंगे बॉश, हम कोई अनाडी है क्या? अगर अनाडी नहीं हो, तो बैंक मैंचर कैसे गिरफथार हो गया? जिमनलाल, अगर तुम यह चाहते हो के हम तुम से तुम्हारी जिंदगी न चीने, तो बैंक मैनिजर के कोट में बयान देने से पहले तुम्हें उसकी जिंदगी छीननी होगी लेकिन बोस वो मेरा दामाद है मेरी बेटी का सुहाग है वो तुम बेटी के सुहाग की बात कर रहे हो मैंने अपनी जान बचाने के लिए अपनी पेटी की जान ले ली समझे मैं समझ गया बॉस मेरा दामाद अदालत तक नहीं पहुचेगा तुम्हें पातनार तुम्हारा क्या ख़ब है तुम्हें पातले तुम्हें अपनी आपने मुल्क में हिंदुस्तानी नोट चापते रहो और हमें भीजवाते रहो हीजानास तुम्हारा माल लेआर है डॉंट वारी आल भी तैर जान जाली नोटों की डिलिवरी के लिए रात मैं हांग कांग जा रहा हूँ लेकिन इस बार तो आपका तामाच चाली नोड लाने वाला था तुम फिकर न करो उसके बच्चे मेरे साथ जा रहे हैं मेरे नवासे ये काम अब वही करेंगे ये कुछ हमारे खिलोग पॉलिटिक्स तो नहीं कर रहा है कल तुम खुद कोट में रहना अगर जरा सा भी खत्रा नजर आए तो चिमनलाल के दामाद को गोली मार देना अगर तो चिमनलाल कर दिया धोती फाड़ के रुमाल कर दिया खोलो मेरे दामाद का मूँ खोलो तो ये अपने जगे से हिलेगा नहीं अगर हिला तो गोली अंदर और तम भाहर अरे राम तू? राम आए इंस्पेक्टर जैकेशन तेख लिया ना मुना अरे तू अकेला हमारा कुछने विगाड सकता तेख हाथ मत लगा मैं पहले आए जी से बात करता हूँ बाद में तुम लोगों के साथ चलूँगा मैं खुद बात करवाता हूँ इंस्पेक्टर यादर स्प्रिकिंग मैं आए जी साब से बात करना चाहता हूँ आए जी साब से? मैं इंस्पेक्टर जैकेशन बोल रहा हूँ मेरा भारत महान क्या हो रहा है नेताओं का अपमान क्या हो रहा है सब एक मामूली इंस्पेक्टर उठता है और सिधे मिनिस्टर को एरेस्ट करना चला आता है जे मलाल अगर एक छोटी सी चीटी भी हाथी की सून में घुश जाए तो वो हाथी को नानी याद दिला देती है इस्पेक्टर जैगिशन भी तुम्हारी सून में खुच चुगा है भलाई इसी में है कि तुम अपने जूते सर पे रखके अपने आप हतकड़ी पहन के सीधे पुलिस टेशन चले आओ यह आप क्या मज़ा कर रहे हैं सर हमारे और आपके तालुकात इतने सालों से है सुनो जे मनलाल मैंने इस्पेक्टर जैगिशन से कह दिया है अगर आप लोग खुच चलके पुलिस टेशन नहीं आए तो वो आप लोगों को बेद़णक गोली मार देगा बाकी मैं संभाल लूँगा कमीना साला वक्त में पल्टी खाता है आज तक साला कुता बनकर हमारे सामने अपनी दुम हिलाता था आज साला हमको कहता है कि अपने जूते सर पर रखकर पुलिस टेशन आजाओ अरे राम तो रखो जूते अपने सर पर और चलो पुलिस टेशन ज्यादा सिकंदरी दिखाने के कोशिश मत कर वरना चटके में वर्दी उतरवा दूँगा तुम मेरी वर्दी तो बाद में उतारेगा मैं तेरा क्या-क्या उतारता हूँ वो ते यह अच्छा नहीं किया है जै किशन तुमने नहीं किया है अच्छा सोय हुए शेर को जगा दिया है तुमने हमारे हाथ में हतकड़ी डालकर सडक पर घुमाया नहीं बलके हमारे जखमों पर नमक रगना है तुमने बहुत इंसल्टी किया हमारा हम तुमको माफ नहीं करेगा यह मिस्टिक का सजा देगा हम मेरे पास इतने सबूत है तुमारे खिलाफ कि अगर तुम उल्टे लटक कर भी कोशिश करोगे तो भी बीस साल तक जेल के सलाखों के पीछे ही सडोगे और हम वो गुड नहीं जेसे तुम जएसे चिते खा जाए survived हम तो चा चुन्दर है चा चुन्दर अगर सांप के मूँ में भी फस जाए न तो वो ना निगल सकता है ना उगल सकता है निगले गा तो मर जाएगा उगलेगा तो अंधा हो जाएगा अच्छा बोलेते हो तो चल गवरी कब आई सासुराल से आजी ये है मेरे पती हाई हाउ ये है मेरे पती चला बैट नी भीया हमें तुमसे अकेले में कुछ बात करनी है अच्छा चला Harm है चला गाई बात कोऊंगी नहीं कर गवे पहले बात तो बताओं उसंगी है पहले मेरे कशम खाओं म अच्छा बाबा हमारी के अच्छा बाबा तुमः कर लो क्देबे है तो अच्छा बाबा है आपने वक्त पर गौरी की मदद की हम आपके अहसान मदने अच्छा हम चलते हैं चाहे तो भीकर जाओ गंपात भावी कैसी है? बहुत अच्छी है कभारी कौन है आप लोग? हम CBI आपिसर्स है इन दोनों ने कंप्लेन किया है कि आप इनसे रिश्वत माग रहे है क्या बखवास कर रहे हैं आप? अच्छी है सर यह वही नोट हैं जिन पर हमने निशान लगाए थे यह रुपए मुझे गवरी ने लटाए है जो कर्स के तौर पर मैंने कर्स के शादी के लिए दिये थे तु क्या मेरा सग्यवाला है जो मुझको कर्स देगा? तुम कह रही हो? इंस्पेक्टर जै किशन, यू अर अरेस्ट मेरा भारत महान सिस्टर ने लेली ब्रधर की जान हरे कृष्णा, हरे राम क्या फाइदा हुआ इमानदारी का जूता चाट करा? जिस कानून के लिए तुम इतनी फाउसदारी कर रहे थे अरे उसने तुमारी मदद की लेकिन हम तुमारी मदद करेंगे कम जैसे या छूतेंगे सबसे पहले हम तुमे छुटाएंगे सरकारी नोकरी चलिजाएगी लेकिन हम change अपने इसर पे अपना जूता रखर घुमने की के जैसे हमें गुमाया था ए गुरुगुर कर क्या देखता है भी तु खुछ नहीं कर सकता समझा अरे गुष्ना हने राव देख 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 रहा है छलो तुम दुन को कोट चलने है तुमित्स बात करो यह मले है हम मिनिस्टर है और अभी तक जुर्म सावित भी नहीं हुआ है और नहीं होगा चलो चलो हम जा रहे हैं मुन्ना लोग कर वापस भी नहीं आएंगे मुन्नी ये लोग इसे जबते रहना कहना हरे कृष्णा हरे राम अच्छा चलो मंतरी चिमनलाल औरे मेले बंतरी प्रसाथ को ये अदालत बेगुना मानते हुए बाइज़त बरी करती है हम तो छुट गए जैकिशन लेकिन तू नहीं छुटेगा क्योंकि तुझे चुटाने के लिए आप या तो भगवान आए या नंदू और भगवान आता नहीं है और नंदू को हम आने नहीं देंगे मेरा भारत महान हरे कृष्ण हरे राम नंदू गरम गरम उत चली चली मेरी पटा हाँ तू कहाँ चली लगे न टोगर तुझे कही मेरा प्यार तिठा है गली गली आजा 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 मुझे लगाई सकता रोग कोई बभा करो मेरे पास पे तब लोग मिल कर दुआ करो मुझे लगा इसक बारोग को ही दवा करो मेरे पास पे सब लोग मिलकर दुआ करो पंची तेंजरा तोड़ गया दिल मेरा मुझे को छोड़ गया पंची तेंजरा तोड़ गया दिल मेरा मुझे को छोड़ गया पंची तेंजरा तोड़ गया दिल मेरा मुझे को छोड़ गया पूझ पश्टिम उत्तर दख्षिन आजाने की छोड़ गया मुझे लबा इशक दारोग को ही दबा करो मेरे पास पे तब लोग मिलकर दुआ करो जल्दीना अगर दवा होगी मर जाएंगे दिल के रोगी जल्दीना अगर दवा होगी मर जाएंगे दिल के रोगी लोगों जोगी ले लिया है हमने जोग हमको विदा करो मुझे लबा इशक दारोग को ही दबा करो मेरे पास पे तब लोग मिलकर दुआ करो मुझे लबा इशक दारोग को ही दबा करो मेरे पास पे तब लोग मिलकर दुआ करो आदालत इंस्पेक्टर जैकिशन को रिश्वत लेने के इल्जाम में खेरिये जट साहब चल्ट साले आडर आडर घलत फैसले मत सुनाईए जट साहब फैसला घलत है या सही ये तुम कैसे जानती हो में नहीं जानती लेकिन यह आस्तीन का साहब ज़रूर जानता है और अभी आपको भी बताएगा भोल शाले बबल बताता हूँ जट साहब बताता हूँ इंस्पेक्टर जैकिशन, तुम्हें बाइजदत बरी किया जाता है, नंदू को हिरासत में लिया जाए, और उस पर मुकदमा चिलाया जाए चले, चल, तांकि बिश्टी, साथ, साथ, अरे यार, बद्री, ये लड़की तो हमको चुना लगा के गई है, तो मैं क्या करूँ, पान लगाओं, ओ, ये लाइट कैसी आफ हो गई, जल्दी लाइट जलाओ, ए, कौन है तू? रावन के लिए, राम और कंज के लिए किशन, इस्क्रेक्टर जयक्रिशन? अंदेरे में भी अपनी माउथ को पचान लिया है, अरे तुझे तो अंदर करवा दिया था, तू बाहर कैसे आ गया? जिस तरह नंदू अंदर हो गया है, क्यों? आगे से उं और पीछे से पू निकल गई? मैं तुम दोनों को भी नहीं छोड़ूँगा, ए तू हमारे अड़े पर आकर हम कोई धंकी दे रहा है, अड़े तो रंडी और भड़वाओं के होते हैं, तुम को नहीं ये तो पता नहीं, अरे रामा हरे क्रिश्न, हम या बदल, हम लोग क्या है, इसके बाप हैं, अरे हम तुम दोग तेरी धंकियों से डरने वाले नहीं हैं, जैकिशन तो हमारे लिए मुसिबत बन गया है, आप फिगर मत करिये मंत्री जी, मैं सालेट जैकिशन का तो ऐसा इंतिजाम करूंगा, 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 इसी करूंगा में मेरे भारत महान का सत्यानाश ह जो गया है, only talking, me talking, madri talking and you be talking, आईची, आईची नहीं, आईजी, आईजी, लेकिन जो करना है वो करो, बोलो नहीं, क्या करना है और क्या नहीं करना ये आप मुझे समझाने की कोशिश मत कीजिए, जैकिशन जैसे कई सरफिरे अफसर मेरी जिंदगी में आए और चले गए, लेकिन मैं वही का वही हूँ, जान से मार डालने की धंकी देने का मतलब ये नहीं, कि जान से मारी देगा, अरे मारी दिया तो क्या कर लो गया, आप क्या समझते हैं, कानून नीन की गोली खा कर सो रहा है, कानून सो रहा है या जाग रहा है या मुझे नहीं मालुम, लेकिन जब से साला वो दंकी देकर गया है ना मेरी नीन हराम करके गया है M.L.A. साहब जो गरचते हैं वो बरसते नहीं तो आप उनके बरसने का इंतजार कर रहे हैं कि वो बरस जाएं और हम तपक जाएं उसके बाद आप उमारी लाश पर सलामी देने आएंगे आज से इंस्पेक्टर जैकिशन जो भी कदम उठाएगा मेरी निगाह के तायरे में होगा कुझ कुझ तड़ध। कर दो कि अ कर दो कर दो कर दो कर अ ऐादे दो बंगlık अचें करें अग्याट को ट्यढ़्यर ओम्युड़ ट्यूद ट्चशर अपर दीड़ मगी hvad क्ख़ते हैं लब एकि एक जड़ो करेष्ट भी वाम वह जशए क्या देश्ध अईसे क्या दिखने सर यह खून मैंने किया है जानता हूँ कि यह खून तुमने नहीं किया है क्योंके गट्ल की खबर मुझे साथ मिनट पहले टेलिफून के जरीये मिल गई थी और कोई भी गातल कटल करने के बाद साथ मिनिट तक लाश के पास बैठा नहीं रहता लेकिन तुम हो कौन? मैं बताता हूं सर तुम? ये मेरा भाई राम है क्या? तुम्हारा भाई? हाँ सर ये मेरा जुड़ा भाई है सारी दुनिये जानती दी कि मेरा एक भाई है लेकिन किसी ने इसकी शकल नहीं देखी थी क्योंकि हमें शाम से दूर रहा तुम्हारा मतलब है कि इतने दुनों से मैं राम को इंस्पेक्टर जेकिशन समझता रहा ये सर तुम्हारा भाई इतने दिनों तक कानून के साथ मजाग करता रहा है और तुम चुपचाप तमाशा देखते रहे वाइ दिन्ट यू इंपॉम मी सर्राम ने मुझे कैद कर रखा था एक दिन जब मैं मंदिर के बार माँ का इंतिदार कर रहा था तो इसने मझे क्लोरफाम से नाजर बेहुश करती है मा के आने तक इसने मेरे जिसम से वर्दी उतार कर खुद पहन ले और राम से इंस्पेक्टर जैकेशन बन गया लेकिन राम जानता था कि मा उसे देखते ही पैचान लेगी क्योंकि हम दोनों सिर्फ एक ही फर्ग है आँखों के रंग का उसने बड़ी आसानी से आँखों का रंग भी बदल दिया दुनिया के साथ से मा भी दोखा खा गए कि ये राम महीं इंस्पेक्टर जैकेशन है राम तुम्हें ये सब करने की क्या दूरूत थी मैंने दिन रात महनत मजदूरी की ताकि मैं किशन को पढ़ा लिखा कर इंस्पेक्टर बना सकूँ और ये हमारे बाप के कातलों को फांसी के फांसी के फंदे तक पहुँचा सके लेकिन मेरी सारी महनत पर पानी फिर गया बाप के कातलों तो दूर रहे उन्होंने भावी का भी कदल कर दिया और ये कुछ नहीं कर सका इसलिए मैंने किशन से ये वर्दी चीन कर पहनी और दस दिनों में वो कर दिखाया जो ये मेरा भाई दस साल में नहीं कर पाया और तुम कुद कहर पहुंच गया जो फंदा तुम उनके गले में डालना चाहते थे वही फंदा उन्होंने तुम्हारे गलेमें डाल दीआ ंशनों चुख यहा और बेगुनाओं को जगड़ा है, क्योंकि ये, ये अंधा जो है, हमारा बाप मारती है रिया, मादा लड़ के सामने चीखती रही, चिड्लाती रही, किर्जत साब, ये आत्मा हत्या नहीं, हत्या है, लेकिन, लेकिन मेरी मा की आवाद आपकी कानून के कानूं तक नहीं इंस्पेक्टर शर्मा का कतल करना, और उसके बाद मुझे फोन पर इत्ला करना, ये सब तुम्हारे दुश्मनों की सादिश थी, जिसमें तुम फस चुके हो, क्योंकि जिस खंजर से इंस्पेक्टर शर्मा का कतल हुआ है, उस पर तुमारी उंग्लियों के निशान आ चु अब सिर्फ एक ही तरीका है, अगर मुझरिम चार्ज चल सकता है तो, पुलिस वाले क्यों नहीं, आज से किशन वही करेगा, जो राम चाहता है, राम, कुछ दिनों के लिए तुम उस हंदेरे में चले जाओ, जहां तुमने किशन को रखा था, और किशन तु फॉरण अपन क्या है, राम चलो मैंन साथ सर, शर्मा जी का कातिल फरार हो गया है, लेकिन उसकी उंगलियों के निशानाथ मिल गए है, आइसी, वो आदमी भी मिल जाएगा जिसकी उंगलियों के निशान है, फोरन इंस्पेक्टर मातुर से बात करवाओ, यज सर, इंस्पेक्टर मातुर हीर, भाई जी खन्ना बोल रहा हूं, ये सर, इंस्पेक्टर जैकिशन कहा है, वो मेरी आखों के सामने अपने पुलिस टेशन में गया है, सर, वोट, ये कैसे हो सकता है, इंपॉसिबल, उसने तुम्हारी आखों में धूल जोग कर, इंस्पेक्टर शर उन्होंने दर्वाजा अंदर से बंकर रखा है, और किसी तरीके से खोलते ही नहीं, दर्वाजा तोड़ दीजे, आईए, दर्वाजा खोलिए सर, जैकिशन साथ, दर्वाजा खोलिए, सर, दर्वाजा खोलिए, तोड़ दो, किशिन, क्या हुआ साम को? यह तो तुझे अपना दुश्मन समझता था मा इसे भी राम की याद आ रही होगी इसलिए मुझे प्यार करके अपना दिल बहरा रहा है अगर तेरी निगाए मेरी आँखों पर ना पड़ती मा तो तुझे भी यह लगता ना कि तेरा दाम आगे है हाँ बिदा आखें तरस गई है उसे देखने को और एक वो है कि दिल को पत्थर करके बैठा है मा को मिलने भी नहीं हाता अरे मा क्या फर्क है उसमें और मुझे में सिर्वाक हो काही ना हो सकता हो नकली आखें लगा कर यहां रहकर चला गया हो यूही मज़ा करा तुमा चल बड़ी भूग लगी बहुत दिनों से बच्चों इसाथ बगगर खाना भी निखाया आज जी भर की खाऊंगा ऐसे क्या देख रही हूं कि एक पुलिस अफिसर अपने काम की धुन में कितना खो गया है कि उसे इतना भी याद नहीं कि उसके बच्चे अपने नाना के साथ होंग कॉमने गए मैं तो भूली किया माँ मुन्नी और बिट्टू का है मुन्नी और बिट्टू कल आएंगे मुझे अचानक वापिस आना पड़ गया था तुम फिकर ना करो समझतार बच्चे हैं मैंने सारा इंतिजाम कर दिया अब महरबानी करके कल उने एरपोर्ट से ले आना मेरी एक जरूरी मीची ओके इंडिया का होंग कॉंग से आने वाला विमान अब में बहुत चुका है इस वांग कंग ख्लाइट? थैंक्स अब अब आपके लिए तैया जैकिशन तू यहां क्या कर रहा है मुझे अब आपके शुचा चारवाए तू कहां आगा जा रहा है अभी अभी इंफर्मेशन मिली है कि कोई आदमी करूर रुपए के इंदुस्तानी जाली नोट लेकर आ रहा है पापा सरीया आपके बच्चे इससरा राए बबाए चल सामन इतनी सारी शाफिल यह बड़ा बैग हमारा थोड़ी है किसका है? यह जान अंकिल को देना है जान अंकर? कान जान अंकर? क्या है तुमारी जगा अगर माय आईजी होता तो अब तक वो इंस्पेक्टर जैकिशन अंदर होता और एक तुम हो जो भी तक मंदिर में बैचका घंटा बजा रहे हो तो क्या करूँ? जवरदस्ती उसे घोली मार दूँ गिरफतार करने के लिए कोई तो वजह होनी चाहिए क्यों? शर्मा की लाज पर उसकी उंगलियों की निशान काफी नहीं है शर्मा की लाज पर जैकिशन की उंगलियों के निशान नहीं है किसी और आदमी की उंगलियों के निशान है यह देखिए यह दूसरा आदमी है को यही तो समझ में नहीं आ रहा और जैकिशन की उल्यों के निशान कहा गाइब हो गए लगता है स्टोरी में ट्विस्ट है हमारे चक्रवियों को वो लॉंडा एक जटके में तोड़ गया मुझे तो डर लग रहा है यार चुप करके बैठ यार क्या बैठ यार मारी शोने से पहले ही छाता खुलके बैठ जाता है अरे अच्छा खासा अंदर करवा दिया था साला उस लॉंडिया ने सारा खेल बिगार दिया आइडिया आइडिया पैसा आइडिया मेरा भारत महार, करो उस लौंडिया का कल्यान दुकान बंद, मकान बंद, कर्फ्यू लगाए क्या, कहा मर गई सब लो करों दे लो गर मारे ऑwhere भार क्या दो, कि दूने लो एक्या猛 चरवशने लो टुकान बंद, करो Spe अरे वास आप, या टाइप एंट्री वारी है अरे उप्रक्राइप एंट्री वारी आप एंट्री वारी है को समय रहा हुआ एंट्री वारी है देखो ये लड़ता का रंग मारता है जेको ये लड़का करण्ट मारचा है करण्ट मारचा है जेको ये लड़का करण्ट मारचा जेको ये लड़का करण्ट मारचा जेको ये लड़का करण्ट मारचा है करण्ट मारचा है जेको ये लड़का आपमारचा तुख अवे लड़का करण्ट मारचा कि जाओं कि जैसे इसे प्रेम करना सिखाँ कैसे मैं इसके रजबिक जाओ, कैसे इसे पेपकर ना सीखा सर पे मेरे प्रेम ग्रंत मारता है, देखो ये लड़का खरंत मारता है काराज कर फ मलारता है हरुए, हरुए, हरुए. आधो, हरुए, हरुए, हरुए हरुए, हरुए! करती रही हो मैं जिसकी पूजा ये है वही या ये कोई दूजा करती रही हो मैं जिसकी पूजा ये है वही या है कोई दूजा उखडे पे कौन सा ये रंग मारता है देखो ये लड़का करत मारता है रंग मार चाहे पर रंग मार चाहे देखो ये लड़का करत मार चाहे भूए ताती जी, ताती जी अमिता बच्चन का गाना आ रहा है पहले सबजी तो काट लूँ, सबजी बाद में भी काट रहा है अमिता बच्चन तिरा रिश्टादार है क्या वो में र الإरो है यह टीवी वाले सारी सूटना समाचार में क्यों नहीं देते हैं। चलो बिट्टू, बिना का लगाएंगे। चलो। ख़बर मिली है कि जाली नोट चलाने वालों का एक आदमी पुलिस के हातों से बच निकला है। लेकिन उसके पास से बरामत ब्रीफ केस से पचास लाग रुपए के जाली नोट बरामत हुए है। यह विक्टी जॉन है। ब्रीफ केस इसी के पास से बरामत हुआ। यह ब्रीफ केस इसे एयर पोर्ट पर किसी पैसेंजर ने दिया। पुलिस उस पैसेंजर की तलाश में है। पुलिस कमिशनर शम्शिर खान रियो। अलो सर मैं किशन बोल रहा हूँ। आज ये किशन बोलू क्या बात है। सर नकली नोटों के कारोबार करने वाले गैंग लीडर का पता चल गया है सर। क्या। कौन है वो। सर वो इंसान जिसके बार में आप सोच भी नहीं सकते। तो फिर उसका नाम फरन बताओ। वो कोई भी हो, हम उसे फरन गिरिफ्तार कर लेंगे। आपको सबूत की ज़रुत पड़ेगी सर। और मैं उसे चूतों के ठोकर पर उचालता आपके आफिस तक लेंगे। आप मेरा इंतसार करिए, सर। ओके। दिंदयाल! दिंदयाल! क्या बात है किशन बेटे, क्या कोई ड्रावना सपना देखा है? ड्रावना सपना नहीं देखा दिंदयाल! आज मैंने तेरे जैसे देश्डोही का असली चाहरा देख लिया है! कब अग्याराब! आज सेट ग्याराव यो ब्लॉडी समगलर! परखुरदार! हम कुत्तों के भॉपने का बिल्कुल बुरा नहीं मानते! तेरे सामने कुत्ता नहीं एक पुलीस अफसर ख़़ा है! येलो हड्डी और दर्वादे पर जाकर बैठ जाओ! मालिक की रखवाली करते रहो! रोज हड्डी मिलती रहेगी! किसके हिस्से में हड्डी आएगी ये तुझे आज पता चलेगा! अराम सादे! इस्पेक्टर जैकिशन! एक इज़दार शहरी के साथ! ये सलुक किया जता है! सेर आप इसे नहीं जानते! ये एक इज़दार शहरी नहीं बलके एक स्मगलर है! ये वो खुदगर्ज इंसान है जो खुद को दौलत मन बनाने के लिए पुरे देश को गरीबी के कुवे में ढगिल रहा है! जानता हूँ! तुम घर जाके आराम करो! ये केस मैं संभल लूँगा! सर आप भी? आपको जितना समालना था आप समाल चुके! मैं समाल रहा हूँ! यहां से जा पाओगे तो समालोगे ना! कौन रोकेगा मुझे? तुम्हारे तो मासूम बच्चे है ना! मेरे नवासे! वही तुम्हारे पैरों में बेडियां बन जाएंगे! मेरे बच्चे? हाँ हाँ भई तुम्हारे बच्चे! दीन दयाल के पास हर मर्च का इलाज है! ये तस्वीर जरा देखनो! जाली नोटों से भरा हुआ ये बैक जब तुम्हारे बच्चे जान को दे रहे थे उस वक्त हमने ये फोटो ले ली थी इस तस्वीर को देखकर तुम्हारे बच्चों के साथ तुम्हे भी गरफतार करने में मुझे बिल्कुल देर नहीं लगेगी एक तरफ है शुआराम की जिंदगी और दूसरी तरफ जेल की चक्की बच्चों की तबाही यू प्लडी प्लाइमेला तुझे पशाने में साथे रो गई ये तुम्हारी अपनी गल्ती है और इस गल्ती की सजा यही है कि तुम अपना जमीर डिल और दिमाग हमारे हवाले कर दो जैकिशन मैं कबसे आफिसमें तुम्हारा इंतदार कर रहा था कहां है वो अरामजादा कौन सर्थ वोही जाली नोट चलाने वालों का सरदार किसके बात कर रहे हैं सर मैं उसकी बात कर रहा हूँ जिसके बारे में तुमने मुझे फोन किया था मैंने आपको फोन किया मैंने आपको कोई फोन नहीं किया सर्थ यह मदा का वक्त नहीं है आप क्या कह रहे हैं मेरे कोई समझ भी नहीं आ रहा है इसका मतलब यह है कि तुमने मुझे फोन नहीं किया नहीं तुमने तुमने तुम उसे यह भी कहा था कि उस गैंग का लीडर कौन है तुमें पता चल जुका है बिलकुल नहीं तुम जूट बोल लायो यू आर लाइंग मिस्चर जैकेशन यू आर लाइंग तुमने अपने आपको उस आदमी के हाथँ बेच लिया अपनी इमान दारी का सवदा किया है तुमने अपनी इस वर्दी को निलाम किया है तुमने यह जूट है सर मैं कल भी मानदार था और आज भी मानदार हूँ गलत, कल तक मुझे विश्वास था कि तुम्हारे पिदा की हत्या की गई थी लेकिन आज तुम्हारा ये रूप देखकर मुझे यकीन हो गया है कि तुम्हारा बाप भी तुम्हारी तरह बेईमान था उस बेईमान की छोड़ी पकड़ी न जाए इसलिए उसकायर ने आत्माट्या कर ले तुम्हारा ये खुसा इस बात का सुबूत है जेकिशन कि तुम्हारा ये खुसा इस बात का सुबूत है जेकिशन कि तुम्हारा ये खुसा इस बात का सुबूत है जेकिशन तुम्हें, तुम्हारी मा को, तुम्हारे बच्चों को दाओ पर लगाया गया है सिर्फ एक बार उसका नाम बता दो मैं उसे पागल कुटे की तरह घसीडता हुआ सिदा फांसी के तखते तक ले जाओंगा कोई तुम्हारा कुछ नहीं बिगाव पाएगा, ये मेरा वादा है वो लो कौन है वो? मैं कह चुका हूँ, मैं कुछ नहीं चानता जै किशन, अगर 24 गंटे के अंदर अंदर तुम्हें मुझे उसका नाम नहीं बताया तो मैं तुम्हें सस्पेंट कर दूँगा किशन, मा, अभी तक सोई नहीं? मैं ये सब क्या सुन रही हूँ, कमिशनर साब क्या कह रहे थे? मा, कमिशनर साब को धुका हुआ है, मैं कभी ऐसे कर सकता हूँ? इनके सर पे हाथ रख के बूल, कि तु ऐसा कोई हलक काम नहीं कर रहा है जिसके कारएं इनके सिंदगी पे आँ चाहे मैं बच्चों के सर की किसम खाकर कहता हूँ, मैं ऐसा कोई काम नहीं कर रहा हूँ जिसके वज़े से इनके सिंदगी के पर कोई हाच भी आए इनस्पेक्टर जैकेशन बर्खुरदार हम तुम्हारे बाप बोल रहे हैं बोलो बोलो नहीं, बोल ये कहते हैं हम देख रहे हैं कि तुम कुछ थोड़े से बत्तमीज होते जा रहे हो मतलब की बात करो, मेरे पास फाल तो बात करने के लिए वक्त नहीं है सुनो, अब ही अपने पुली स्टेशन जाओ और नंदू को रहा करवा के हमारे पास लियाओ तुम्हारा दिमाग खराब है पुली स्टेशन से किसी को छोड़ा ना बच्चों की खेलने की चीज नहीं है जानता हूँ, इसलिए ये काम तुम ही से कह रहा हूँ किसी नन्य बच्चे से नहीं और याद रहे ये काम आज ही रात हो जाना चाहिए जो भी होगा आज ही रात को होगा ये काम आज हो जाना चाहिए ये लाइट को क्या हो गया है कमाल है है? आखर रहे कमाल है? यादा साफ, यादा साफ नंदू भागया, नंदू भागया, नंदू भागया अलो सेट जी, मैं नंदू बोल रहा हूँ आपके कबूतर ने तो कमाल कर दिया मुझे पिंजडे के साथ ही ले उड़ा अच्छा जड़ा फोन उस कबूतर को देना जी सेर जी बर्कुरदार अगर तुम इसी तरह हमारा साथ देते रहे तु देखना हम थोड़े ही दिनों में तुमें कहां से कहां पहुँचा देते हैं मुझे कहीं भी पहुँचाने में तुमें बहुत जादा वक्त लगेगा लेकिन तुम्हें मिटाने में मुझे जादा वक्त नहीं लगेगा साप की तरह ठेड़ा चलने की कोशिश मत करो डीडी का मतलब है डेडली डेंजरस डेंजरस तो इस वक्त में तुम्हारे लिए हो तुम्हें बारूद के ढेर में आग लगाने का बहुत शौख है ना तो लो सुन लो ये धामा का यू पास्टर्ड ये तो ब्रांच आफिस था अब देखना मैं तुम्हारे हैड आफिस को कैसे उडाता हूँ किल दबास्टर्ड किल दबास्टर्ड किल दबास्टर्ड किल दबास्टर्ड सीधे सीधे पुली स्टेशन चल नहीं तो खबडी उडा दूँ ये लड़की तुम्हारे दिमाग तो खराब नहीं हो गया है अच्छा विजडी से ये लड़की हो गई है ताल में कुछ काला है ये तो मैं उसी वक्त समझ गई थी जब तु बस्ती में मुझे छटक कर चला गया था लेकिन आज तेरी काली कर तूतो को भी मैंने अपनी आखों से देख लिया है तु इस वर्दी की आड में जो खेल खेल रहा है वो मैं तुझे नहीं खेलने दूँ जो तुम समझ रही हो वो मैं नहीं हूँ हाँ मैं राम नहीं किशन हूँ तुम्हारे साथ का हम शकल भाई क्या है दूम्हारे साथ करों च्रूम्हारे सम्हारे सुदक्ड़ कर द सहे है जजल कर दो करों जो कर द Clemon बाए कर दो थलीब भाहा! आप कर रुझ जुझ कर झाँ प्रुज जुझ कर दो हुआ झाँ स्टॉग हुआ यह उर खुआ हई चिछ कर दो जवस हुआ हुआ ह् पर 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 रव बढ़ ख। आप रख रख तो हुआ हो आब कर दो हुआ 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 है गुद्बाइ सनिक्लाव घर बसते से पहले ही मेरा धर उजार दिया तुने माबाप चीन लिए फिर भी में तुझे पूछती रही प्यार का जोका आया जिंदगी में वो भी तुमसे देखा रही गया अगर इंस्पेक्टर मेरे साब का भाई है तो मेरा साब कहा है भगवान कहा है जब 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 मुलत आपको झागे धिपन कि आग'RE मुलत आफ अल इप मुलत आफ दे दे िबन कि आफ देद प आउ कर दो कर दो कर दो अगर तुमने अपना भाई खोया है तो मैंने भी अपना एक बादूर असर खोया है लेकिन सिर्फ आंसू बहाने से ये नुकसान पूरा होने वाला नहीं है सबसे पहले हमें उस खुनी दरिंदे का शिकार करना है जिसी दर्दन पे किशन ने अपने कानूनी पंजे कारे थे कौन है वो तरी नसर जो कोई भी है अपना ही है कोई गेर नहीं वार किशन की पीट पर किया गया है और पीट पर वार सिर्फ दोस्ती कर सकता है दुश्मन नहीं किशन को पता चल गया कि गुनागार कौन है लेकिन दुश्मन किशन से कहीं ज्यादा चालाक निकला उसने एक शक्रवियू बनाया और अभी मन्यू को मार डला लेकिन उसे ये पता नहीं कि हमारा अरजुन अभी तक जिन्दा है राम, अब तुम इस शक्रवियू को तोड़ोगे लेकिन अरजुन बनका नहीं अभी मन्यू बनका मैं समझा नहीं ये बात सिर्फ हमें मालूम है किशन जिन्दा नहीं रहा लेकिन दुनिया को हम ये बताएंगे किशन को जान से मारने की कोशिश जरूर की गई थी लेकिन वो जिन्दा बच गया हमें कैसे पता चलेगा के दोस्तों के भीड में वो दुश्मन काल है। ये बटन तुम्हें उस दुश्मन तक पहुचाएगा। क्या हुआ रहा हूँ? इस तरह का बटन मैंने पहले कहीं दिखा है। तो फिर याद करो। कौन है वो आदमी जो ये बटन में इस्सेमाल कर सकता है। वो सकता है। या तो वो ये जानता है कि किशन का हत्यारा कौन है या वो खुद किशन का हत्यारा है। दीन दयाल। ऐसे बटन तो दीन दयाल जी अपने कोट में पहनते है। कौन दीन दयाल। किशन किसा सर। कहीं दीन दयाल ही वो शख्सों नहीं हैं जिसे किशन ले नगाप करने वाला था। क्या बात करें सर। दीन दयाल जी तो एक निग इंसान है और वो इतने नहीं किसकते कि अपनी बेटी का सुहा गुजार दें। यह कल्यूग है राम। यहां लोग अपनी जान बचाने के लिए अपनी बेटी की जान ले लेते हैं और तुम तो दामादी बात कर रहे हैं। Anyway, सबसे पहले हम यह खबर किशन जिन दयाल तक पहुचाएंगे। अगर दीन दयाल के हाथ किशन के खून से रंगे हैं तो वो हमारे सामने हर्गेज नहीं आएगा। कोई ना कोई बहाना करेगा। फिर हमारा शक्यकीन में बदल जाएगा के दीन दयाल ही वो शक्स है। और हमारा काम बहुत आसान हो जाएगा। एक पास यादर के सर। मेरी माह को नहीं पता चलना चाहिए। के किशन जिन्दा दे रहा। स्टुपट सन इनला। आगे। हमारी लिखे हुए कहानी हमी को सुना रहे। थैंक्यू वेलकम कमिशनर वेलकम। फरमाईए। क्या खुशखबरी लाए हैं आप। खुशखबरी नहीं है दिन दयाल जी। बलके एक बहुत ही बुरी खबर लाया। क्या हुआ। इंस्पेक्टर जै किशन। क्या हुआ जै किशन को। कल रात उसे कुछ लोगों ने जान से मारने की कोशिश की थी। लेकिन। लेकिन क्या। वो। बच गया। थैंक गॉड। कहा है मेरा किशन। पुली स्परेट हॉस्पेटी। जान से कहना के हमारा काम अधूरा रह गया है। कौशा काम सेर। दीन दयाल के लिए काम करते हो और उसकी आखों का इशारा भी नहीं समझते है। सॉरी सेर। कहना के उसका एग्रिमेंट कैंसल कर दो। राचा लाचा पटाव पक्यों । प्डिश प्प्प्प्प्प्प addicted कर दो कर दो दो ! कर दो लगान! टॉक्टर साब, ये किशिन साब बच जाएंगे ना? हमारी ये ही कोशिश रहेगी गॉक्ल, कीसं बच्छर सjenा ह। को और भ्हुतर साद ग ही खाएंगे, का लच इसanor मिल草 आज तुमें फिर मारने की कुशिश की गई लेकिन कामे अब नहीं हुए एक मर गया दूसरा भाग दिया उसका वजीर सामने पड़ा है आप मारते क्यों नहीं अगर हमने उसके वजीर को मार दिया तो वो हमारा बाश्या का जाएगा आपकी नजर काफी तेज है हर चाल को पहचान लेते हैं सिर्फ इंस्पेक्टर जैकिशन की चाल को छोड़ कर जैकिशन की चाल कौन सी चाल जिस आदमी को हमने अपने हातों से गोली मारी थी उसने हमें पहचाना क्यों नहीं अपनी जबान क्यों नहीं खोली आपने उसकी जबान पर ताला जो लगा रखा है इस तस्वीर से तस्वीर को तब्दीर समझ कर उसने गुटने नहीं देखे बलकर जंग का एलान कर दिया नंदू को मार कर हमारे गोदाम को आग लगा कर जॉन बैंकों में जितने भी हमारे जाली नोट हैं उन्हें वापस मंगवा लो कुछ दिनों के लिए ये धंदा बंद कर दो दीडी इस आइनस के पूछे पगेर कोई भी का मत करना और ना पश्टाना होगा दीडी का दूसरा नाम लाइन है अगर जोर से धार दिया तो वाट तुमने मुझ को मारा फुछ, इस आइनस के आड़ी को, I'll kill you इस आइनस के आड़ी को आड़ी को आड़ी आगे दादी जी आगे चलो बिटा हात मुदोलो मैं नास्ता लगाती हूँ वह तुम लोजी करते है आपकी तो हर बात मानते हैं इसलिए तो दादी इतना प्यार करती है तुमको मगर आज आपको हमारी बात मानी पड़ेगी कौन सी बात? आपको एक नाटक लिखना होगा कैसा नाटक? हमारे स्कूल में फंक्शन है उसके लिए हाँ बेटा, नाटक तो नहीं लेकिन एक हकीकत जरूर लिखोंगे ओडर, ओडर हाँ सीतादेवी आप अपना बयान जाजी रखिए चेमानलाज और बदरी परसाथ ये दोनों ही मेरे पती के कातल है मेरी आखों के सामने इन्होंने मेरे पती का खून किया और अपने गुनाहों को छुपाने के लिए इन्होंने मेरे पती कीला श्रेल की पत्री पर रख दी जैज साम आप इन्दोनों को फार्सी के फंदे पर चड़ा दीजिए मेरा भारत महान हरे कृष्ण हरे राम ये नातक देखते हुए थोड़ी देर के लिए तुम्हें कनफूज हो गया था कि कहिए लड़की हमें तो नहीं कह दिये कि हम कातिल है मैं ये कह रहा था कि हम दोनोंने किसी का कतल नहीं किया हम खूनी नहीं है हम तो नेता है इस देश के तुम खुनी हो हाँ हाँ पेता ये खुनी है तुम दोनोंने मेरे पती का खुन किया पेता ये ही है वो तोनों जिनोंने मुझे विद्वा तुछे यतिम बनाया अरे ये क्या हो रहा है ये किशन की मौत से जो सद्मा तुम्हारे दिल को पहुंचा है उसे भूल जाओ जो आसू तुम्हारी आँच से टपके हैं उन्हें शोलों में बदल दो जो वर्दी तुम्हें अपने भाई से चीन कर पहनी थी ताकि तुम अपने बाप के गातिल तक पहुंच सको उन्हें मिटा सको आज वही वर्दी मैं तुम्हें दे रहा हूं एक बार फिर राम से किशन बन जाओ पहन लो वर्दी अगर वर्दी देनी है तो मझे वो वर्दी दीजिए जिस पर खून के एक एक कत्रे से मेरे भाई की मौत की कहानी लिखिए मेरा भारत महार मंत्रियों का भी होने लगा अपमान तु चुप करका बैठके यार जल्दी भाँदक खुल जब तक हमारे इंच्था उपब नहीं होता हम भाँदक नहीं खुलेगे एरे हम मंत्री है, मंत्री खुल तो हम भी संत्री हैं चंत्री किसी के बाप के नोकर नहीं क्या तरे इच्छाइड को बुला अबल दर आगज ॅग Stunden चक्रत है वार्दी दोता नहीं है दूलाई के पैसे नहीं मिलते हैं क्या मिलते हैं तो में दूलाई पगर पैसे के करता हूं कहो तो करके दिखाऊ माने तो हमारी दूलाई करेगा मैं वरदी की बात कर रहा था तो फिर दो नहीं सर Mid*** खूल के दाग को तुम दोनो का अर रमारे कृष्णा, रमारे कृष्णा, र ए, रमारे कृष्णा, र kinda Repr zitten अगर मुझे पहले से पता हो था कि तु इतना डर पूक हो तुमहीं अपनी पटियमें कभी शामिल नहीं करता तुम नहीं लेते तो क्या होता हैं मैं मर जाता हिंदूस्तान में पार्टियों की क्या कमी है क्या ओ अरे राम बदरी जी अब सारी राज शराभी भीते रहोगे आई मैं आपको घर चोड़ देता हूं नहीं, मैं यहां से हिलने वाला नहीं हूँ, वो वो सलाम मुझे मार डालेगा मैं आई जी हूँ, कोई महमोली इंस्पेक्टर नहीं लेकिन उसने मारी दिया तो तुम क्या कर लोगे उससे पहले मैं उसे गोली मार दूँगा गोली? तो फिर चलते हैं तो फिर चलते हैं गुद्नाइट शिमन शुब रातरी गुद्नाइट तुमाहरे कृष्णा आये अरे रामा अरे कृष्णा अरे रामा ये क्या बत्तमीजी है? इस तरह हमारी गारी रोकने का बतलब क्या है? मुझे अभी अभी खबर मिली है कि आपकी गारी में बद्री प्रसाद जाली नोट छुबाकर ले जा रहा है जाली नोट और मेरी कार में? जी सर्थ ये जूट बोल रहा है जरूर इसमें इसके कोई चाल है अगर ये बात छुट निगली तो तो मैं अभी इसी वक्त ये वर्दी उतार दूँगा ठीक है तुम गाड़ी की तलाशी ले सकते हो ये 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 नोट भेने नहीं रखे मैं इसके बारे में कुछ नहीं जानता ये सब इस हरामजादे की चाल है मुझे भसाने के लिए बद्री प्रसाद पर उठने वाला हाथ बद्री प्रसाद धड़ से अलग कर देता है ये गलत कर रहे हो तुम बद्री प्रसाद तुम्बे सही के अवलाद तुने क्या सूचा है जाली नोट इसके गाड़ी में रखकर फसा देगा मुझे देखो बद्री अभी तो तुम्हें दो चाह साल की सजा होगी लेकिन कतल के अज़ा में जिन्दे की भर चक्की पीसने पड़ेगी अरे तू क्या चक्की पिसाएगा मुझे पर सो पहले तेरे बाप को निकल गया था क्या कर सका तू और तेरा कानून मैं तुम दोनों को भी उड़ा दूंगा या दो गोली बचलाना आई जी खन्ना जी तो चाहता है के तुम्हें गोली मार दे तो मार दीजिये ना आप इने तो कहा था सूट सूट डॉन टाक इसलिए के लोग कहेंगे के आब लाइन चुहों का शिकार करने लगा है आपकी बात में भी पॉइंट है लेकिन वो जैकेशन को कैसे रोका जाए अगर आप मेरी बात माने तो चुप चुप बिल्कुल बीच में मत बोलना तेरे आइडिया पर चलके मेरा बद्री परलोग सिधार गया अब तु मेरा भी प्रोग्रम करने वाला है क्या बॉस अपने दामाद को रोकिये मुझे तो लगता है बिना का गित मला की अगली पाइदन पर मेरा ही गित बजाने वाला है वो मेरा दामाद नहीं है वो अपका दामाद नहीं है? नो तो फिर कौन है? वो जो भी है लेकिन डीडी से ज्यादा नहीं कल हमारा जनम दिन है सारे हिंदुस्तान के बैंक मैनिजर्स को बुलाया है उस इंस्पेक्टर को भी बुलाया जाए जान जान इस बार शत्रण की बाजी तुम बिच्छाओगे और ये आखरी बाजी हम खुद उसके साथ खेलेंगे हाँ भई हाँ बर्थडे जनम दिन मेरा जनम दिन नहीं मेरा जनम दिन कभी मेरे बापने नहीं मनाया है मैं क्या मनाऊंगा? और सब कुल टाइम पर पहुंच जाना जाए ये काम करो तुम भाग कर हिंदुस्तान आ जाओ हमाजी आता है लगता है इसकी मौद भी इसे खिंच कर याल आ रही है तेरे मौद तेरे पीछे ख़़ी है क्या बोलती ये कमीनी? वो भी मर्द की आवाज में मेरा नमबर लग ठीक है बद्री मैं आ रहा हूँ जाए केशन भाई बीना का गेत माला में मेरा ही गेत बजेगा क्या पचीस साल पहले तुने मेरे बाप का खुन पानी में बाहर था लेकिन मैं तेरा गंदा खुन तो इस पानी में बाहर कर इसे गंदा नहीं करूँगा तेरी जिसम में से सुखा दूगा आईसे बादी नाष्टा दो बादी नाष्टा दो बादी नाष्टा दो केशन बेटे चलो नाष्टा लग गया आई आमा केशन केशन वह? वह केशन पापा साथ पापा साथ का है? का है सापा का है सापा यह राम, राम, कहा है राम, किशन कहा है, तिरसा में तो हुआ है, तू किशन नहीं, राम है, महराम नहीं, किशन हूँ, तेरी आखे दोगाखा रही है, माँ, मेरी आखे छोड़, अपनी आखे देख, मेरी आखे? राम, रुक्चा, राम, रुक्चा, राम, रुक्चा, राम, राम, बता, राम, किशन कहा है, मैं नहीं जानता, माप, अगर तू नहीं जानता, तो तुछे राम से किशन बनने की क्या ज़रूत थी, जवाब दे, बता, मैं नहीं जानता, माप, अधूमनी खा ता हम हमेरे पाकां खाए पापा भी ममी के वाओ आख रिगहा है खा आट भापण भागा रमना खाका 500 रहत कि अंए में खार्लедॉ चाचा दुरोजा कोना जो दुरोजा बताना माद पपे ति आफ तो किमेश बापा वापस नहीं लाएंगे जो दुरो आा जाचा मार पापपा का ये जो ना, बताना जाचा हरण मैं करतेओ फिंठाट फЧтоल फचल फिंठा थी किशन कहा है? कि vistि कि म is the school NES! स्टेल शखавлив झान कुव दårी किसनी라고 हमता उर्ण सार्ण सब्द्रश Toil मिए्त है उर्ण पिल्रेंग तिरी सब्सम्स्क्न लोगगहार कि धुज था उख मुश्न। झाक झाक शेयरा किसनी। झाक श necesIM झाक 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 जाक चान समा उति किसनी। किशिन को घर से बिरा नहीं करेगा। तरूंगा मा, उस दिन जिस दिन मुझे पता चलेगा किशिन को हमसे किस ने चीना है। किशिन का गातल कौन है। और उस बटन का मालिक कौन है। माफ, जिन्दगी में आज पहली बार मैने जोटी कसम खाई है। वह भी इसलिए कि मैं सच्चाए को सामने ला सको। जिस आदमी के मुझे तलाश थी, वा आदमी मुझे मिल गया। जाली नोटकावगा पार करने वाला कोई और नहीं। बलके सेट तीन दयाल है। वह आदमी क्यों अपना गुना चुपाने के लिए अपनी नमासों के सिंदगी से कहल सकता है। वह कुछ भी कर सकता है। अब तो मेरा श्यक यकिन में बदल गया है। कि मेरी बीवी और मेरी पिता का आत्यारा है। मा अच के रात उसके सिंदगी की आखरी रात होगे। के रात है। अलो मिस्टर लूई, वेल्कॉम तो इंडिया, वेल्कॉम तो इंडिया वाट वेल्कॉम तुनी तारागम से बिठा है उधर आमरा कॉर्मेट ने तुमारा कॉरंसी पॉखल लिया आदोंट वरी माई दिया कॉरंसी तो फिर भी छप जाएगी और डीडी कभी कोई ऐसा धंदा नहीं करता के जिसमें नुक्सान हो अरे आज हमारा जनम दिन है और किसी का मरन दिन लेड़ा सलिविरेजिट, कम आँ Here it is Cheers Lewis हुाह मौत का फरिष्टा मौत का फरिष्टा मौत का फरिष्टा हिसाब लेने आया सारे सवालों का जवाब लेने आया मौत का फरिष्टा हिसाब लेने आया सारे सवालों का जवाब लेने आया मौत का फरिष्टा हिसाब लेने आया है सारे सवालों का जवाब लेने आया है मौत का फरिष्टा हिसाब लेने आया सारे सवालों का जवाब निने आया हूँ फेपास मेरे जिनकी निजानिया लिखी है जिसमें सारी कहानिया मैं फेपास मेरे जिनकी निजानिया लिखी है जिसमें सारी कहानिया मैं वो गुना हो की मैं वो गुना हो की मैं वो गुना हो की किताब लेने आया हूँ सारे सवालों का जवाब लेने आया हूँ मात का पजिश्टा हिसाब लेने आया है सारे सवालों का जवाब लेने आया है कि अज़ना अनलों का खजिश्टा जवाब लेने आया है कि अथा अज़ना है सारे सहाई लेन यसलाब लेने आया है बच्टा अज़ना है जो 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 निशान नहीं छोड़े मेरे जमन से गुलाब तुन तोड़े सद्मा के माना निशान जहीं छोड़े इसके जमन से गुलाब तुन तोड़े पापस वो सारे वापस वो सारे वापस वो सारे गुलाब लेने आया सारे सवालों का जवाब लेने आया मात का परिष्टा हिसाब लेने आया है सारे सवालों का जवाब लेने आया है जवालों का जवाब लेने आया है मात का जवाब लेने रेने आया जवाब लेने आया ये एए लम्बा जबर है लम्बा जबर है होंगी दुश्वारियों चलने की दाहिब कर लो तैयारिया साथ अब को मैं साथ अब को मैं साथ अब को मैं जनाब लेने आया हूँ सारे सवालों का जवाब लेने आया हूँ साथ का परिष्टा हिसाब लेने आया हूँ सारे सवालों का जवाब लेने आया हूं सारे सवालों का जवाब लेने आया हूं फिरा की कर दो और जार और आई आए मुडिए टारा आए और नारा आए दोरी प्रज़ा झाल हो झाल आए जया आए जया आए ओो प्रियों से जह जगा आप़े, आप़े आपे आप़े आप़े का आप़े का है Ugh huh… तुह हमको यह से जाें दो नहीं तो हम इसका भी मेध कर देगा अपने हैंग आपनी आप मेध को बमोगदो अपने को बहुवा वुड़ि लौडप दे गन अगर गोली मुझे लग दे तो तो इस धर्थी पे बोच कम हो जाता यू बास्टर्ड चुप गए तलाल वेल डन माय बॉई वेल डन जिस तरह शत्रण्ज का अच्छा खिलाडी बाश्चा को बचाने के लिए प्यादों के खुर्बानी देता है इसी तरह हमने अपने आपको बचाने के लिए इन प्यादों को बर्वा दिया लेकिन तुम अपने आपको नहीं बचा पाओगे डीदी को मारने के लिए तुमें छोटा सा तमन्चा लाए हो जिसके कार्दूस भी खत्म हो गए अरे बर्खुरदार है इन खिलोनों से तो हम उस वक्त खेला करते थे जब इन बच्चों की उमर के थे झाचा जाचा ओ आइ थांक यू माइ ग्राइंडडचिल्रण थांक यू जिस उलजन ने हमें इतने दिनों से परेशान कर रखा था उसे तुम ने दो मिनंट में साउल कर दिया तो गया तुम किशन नहीं राम हो मैं किशन हूँ यार राम तोनों ही सूरत में तेरी मौत हूँ मौत के कदमों में आवाज नहीं होती बरकुरदार अगर यकीन नहीं आता है तो नमूना देख लो जाटा अलाम जादेट लेंगवेज फ्लीज लेंगवेज यूटल दी तोक जाटान बने का डान जाटान राम किशन वर्मा के आखरी चराख के बुजने का वक्त आ गया है तुम इसकी मौत से खेलो और हम इनकी जिंदगी से खेलते हैं आजाटा अरे हुँ सामबा तेरी तो याजाटा याड़ दिए वहाओ य факा आचाँ कड्चाँ! बस करो जॉन बस करो, इस दिये का तेल तो अब खत्म होने लगा है, तुम्हें अपने सवालों का जवाब चाहिए था नहीं, हाँ, तुम्हारे भाई किशन को मैंने ही अपने रास्ते से अटाया था, तु नाना नहीं कुट्टा है, मामूली कुट्टा नहीं मुनी, बुल्डाग, क्यूंके तुम्हारी मा की जान भी मैंने ही ली थी, चाचा, भला ही अम बढ़ जाए, मावर इस कुट्टे को नहीं छोड़ना, अगर जरा सा चाखु और खीच लिया ना, तो चाचा से पहले तुम उपर पहुच जाओगे, यहां तुम्हारे दादा राम किशन वर्मा को हमने पहुचाया, यूब चाण, इस मत के फरिष्टे को उसके पिता के पास पहुचा दो, क courtroom कि कि अर tej पूर जएम स lol कि एिया हुआँ em%, are you कि एए mis, कि एए sag़ कि एएâ कि तह खम जए कि एए get एए कि पने है एए कि एए एए एएम बले में की चा हुआ यह जड़ यह बच्चा पचा फच्चा पच्चा बैंक मेनेजर्स का है ए चलो उठ चलो उदार तेरी तो चल ए देखता क्या है थड़ा फट चल चल जशन में आय थे साले कि रिफ्टार कर लो इं सब को दादी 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 मेरे पच्छी वेल दन जैराम वेल दन थाक्यों सब्सक्राइब बैंक मारची है परंट मारची है देखो ये लड़की का रंट मारची है परंट मारची है देखो ये लड़की का रंट मारची है परंट मारची हाम वेल परंट मारची का रंट मारची है